हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
बांग्लादेश में सरकार बदली और सरकार की नीति भी बदली। अभी हाल ही में जिस तरीके से बांग्लादेश में उपद्रव के बाद अंतरिम सरकार का गठन किया गया, उसके बाद अभी भारत के साथ में किस तरीके से बांग्लादेश की नीति रहेगी, इसको लेकर के अभी कई सारी जो व्याख्याएं हैं की जा रही हैं। और इसी बीच मोहम्मद यूनुस, जो कि वर्तमान में अंतरिम सरकार के चीफ एडवाइज़र हैं, इन्होंने भारतीय उच्चायुक्त को समन जारी करके और एक खास मुद्दे पर आरोप भी लगाए हैं। उनके माध्यम से भारत पर आरोप लगाए गए हैं कि भारत के द्वारा जिस तरीके से व्यवहार किया गया है वह बांग्लादेश के हित में नहीं है। अब आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से जहां एक तरफ भारत और बांग्लादेश के बीच में शेख हसीना जी जब उस समय बांग्लादेश के प्रधानमंत्री थी तो उस समय भारत और बांग्लादेश के बीच में एक मैत्रीपूर्ण संबंध देखा जा रहा था, और इन बिटवीन महज एक महीने के अंदर जो ये सत्ता परिवर्तन हुआ है बांग्लादेश में, उसके बाद बांग्लादेश के रुख में भी परिवर्तन देखने को मिल रहा है। आखिर ये आरोप क्यों लगाए जा रहे हैं और इस आरोप में क्या सच्चाई है, भारत के विदेश मंत्रालय के माध्यम से इस पूरे मामले को लेकर के क्या प्रतिक्रिया जारी की गई है, इन सब मुद्दों पर हम लोग बातचीत करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं कि यदि आप सिविल सेवा परीक्षा 2025 की तैयारी बहुत शिद्दत के साथ करना चाहते हैं, जीएस की कंप्लीट पाठ्यक्रम को बेहतर तरीके से पूरा करना चाहते हैं, तो आपका स्वागत है। 31 अगस्त से शाम में 6 बजे से शुरू होने वाले इस बैच में आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल करते हुए मात्र छब्बीस हजार रुपए में। दोस्तों यहां पर ध्यान रखिएगा कि यदि आप मेरे कोड का इस्तेमाल करेंगे तो यह कोर्स आपको छब्बीस हजार रुपये में मिल जाएगा और निश्चित तौर पर यह जो कोर्स है आपकी परीक्षा की तैयारी के लिए बेहतर मार्गदर्शन की भूमिका निभा सकता है। यदि आप हिंदी, इंग्लिश या इंग्लिश में से किसी भी माध्यम में तैयारी कर रहे हैं तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें खास बात यह रखी गई है कि इस बैच में साप्ताहिक टेस्ट की व्यवस्था की गई है और इस साप्ताहिक टेस्ट की विशेषता जानते हो क्या है? इसमें यह बताया गया है कि यदि आप इस टेस्ट में रैंक वन लाते हैं तो फिर आपको रुपीज़ इलेवन थाउजेंड की पुरस्कार राशि दी जाएगी। और ये केवल एक सप्ताह के लिए नहीं है, हर सप्ताह ऐसे जो भी विद्यार्थी रैंक वन लाएंगे उस वीकली टेस्ट में उन सभी को इस राशि से पुरस्कृत किया जाएगा। तो निश्चित तौर पर ये आपके लिए एक पुश है, ये आपके लिए एक मोटिवेशन है कि आप इसका हिस्सा बनते हुए अपनी तैयारी को और बेहतर से बेहतर कीजिए। ठीक है, तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी है। ये इस महत्वपूर्ण बैच के लिए आपका स्वागत है। 31 अगस्त से ये बैच शुरू हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं। सामने यहाँ पर मैंने वो लोकेशन मेंशन किया हुआ है जहाँ पर कि ये जो आप देख रहे हैं ये त्रिपुरा का हिस्सा है और ये पार्टिकुलर जो रेंज आप देख रहे हैं ये बांग्लादेश का ही है रेंज। और बांग्लादेश के पूर्वी, त्रिपुरा के पश्चिमी दोनों के आसपास में एक गोमती नदी का जो प्रवाह क्षेत्र है वह बहुत अधिक मायने रखता है। गोमती नदी बेसिन, गोमती नदी है ये, ये गोमती नहीं है, गोमती लखनऊ की गोमती होती है और ये है गुमती, है ना, ये ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होना है। तो ये जो गुमती नदी बेसिन है इसका जो पूरा का पूरा कैचमेंट एरिया है वो बांग्लादेश और त्रिपुरा से जुड़ा हुआ है। अभी हाल के समय में दरअसल हुआ ये कि बहुत भारी मात्रा में बारिश हुई इस पार्टिकुलर इलाके में और इसके कारण बाढ़ जैसी त्रासदी देखनी पड़ रही है। लेकिन जो बांग्लादेश है, बांग्लादेश के द्वारा भारतीय उच्चायुक्त प्रणय वर्मा को बुला कर के आरोप लगाया गया कि भारत के द्वारा इस मामले में अमानवीय रवैया अपनाया गया है, अमानवीय रवैया भारत के द्वारा। वहीं विदेश मंत्रालय ने जो अपना पक्ष रखा है, इसने ये कहा है कि नहीं, ऐसा नहीं है। ठीक है, क्यों ऐसी बात कही? विदेश मंत्रालय ने यहां पर क्लियर किया कि देखिए साहब, आपने जो आरोप लगाया है कि गुमती नदी पर डंबर बांध को खोल जा, खोले जाने के कारण ये बाढ़ की स्थिति देखी गई है, लेकिन दरअसल जिस मात्रा में बारिश इधर हुई है उसके कारण बहुत भारी मात्रा में जो पानी का प्रवाह है इस पार्टिकुलर रेंज में देखा गया है, न कि डंबर बांध के खोले जाने के कारण। और इस लिहाज से आपने जो आरोप लगाया है वह आरोप सरासर गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है। दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो ये डंबर बांध है, ये बांध एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के तौर पर काम करता है। ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है गुमती नदी से ही जुड़ा हुआ है, गुमती नदी पर ही चूंकि यह बांध बनाया गया है और इसी कारण से ये आरोप बांग्लादेश के द्वारा लगाया गया कि इस तरीके से आपने जो कार्रवाई की है बिना हमें बताए, बिना पूर्व सूचना के आपने बांध का पानी खोल दिया और देन फिर ये पानी हमारे क्षेत्र में आ गया और बहुत बड़ी मात्रा में पानी आ जाने के कारण त्रासदी जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई और इसी कारण से आपने ये अमानवीय कृत्य किया है, है ना। तो ये जो आरोप है, इस आरोप को लेकर के ही भारतीय विदेश मंत्रालय ने अपना पक्ष जाहिर कर दिया है। अब इसी आधार पर भारत के द्वारा जो अपना पक्ष है वह स्पष्ट कर दिया गया है। ठीक है, तो आज की इस महत्वपूर्ण चर्चा के माध्यम से यहाँ पर मैंने आपको वो लोकेशन मेंशन कर दिया है जहाँ पर ये जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट काम कर रहा है डंबर बांध के माध्यम से। ये बहुत ही महत्वपूर्ण लोकेशन है, कई बार एग्जामिनेशन में इस तरीके से सवाल पूछ दिया जाता है। यहाँ दोस्तों ध्यान रखिएगा कि भारत और बांग्लादेश के बीच में ऐसे कई सारे जो जल बंटवारे से संबंधित विवाद हैं वो किसी न किसी कारण से कभी न कभी चर्चा में आते रहते हैं। इसको लेकर के अक्सर हाँ सवाल भी उठते रहते हैं। तो यहाँ पर चूंकि यह एक महत्वपूर्ण बिंदु था, इसलिए हम लोगों ने इस चर्चा के माध्यम से ये समझने की कोशिश की कि गुमती नदी कहाँ पर प्रवाहित होती है और साथ ही कौन सा बांध है जिसको लेकर के बांग्लादेश के द्वारा आरोप लगाए गए हैं।
जो वस्तुस्थिति है वो मैंने आपको यहाँ पर स्पष्ट कर दिया है। ठीक है, तो आज की चर्चा हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं, लेकिन जाते जाते फिर से मैं आपको बता दूं कि यदि आप P2I बैच का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आपका स्वागत है इस बैच में। ये इस बैच में आपको मात्र छब्बीस हज़ार रुपये में यह बैच आपको मिल सकता है और इसके लिए आपको DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल करना है। इसके माध्यम से आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी और टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिए। All the best.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.